ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है airhumidity. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारा एनवायरमेंट एंड हेल्थ वाले चैप्टर के एयर वाले पार्ट का अगला topic, that is airhumidity. इससे पहले एनवायरमेंट एंड हेल्थ में हमने एयर वाले टॉपिक में भी थोड़े से टॉपिक किए हैं, एयर वाले में, और वाटर वाले में भी हमने बहुत सारे टॉपिक किए हैं। तो भाई वाटर वाले में तो हमने बहुत सारे किए थे, safe water, problem habitation, sources of water, difference between shallow well and deep well, sanitary well, water pollution, उसके इंडिकेटर्स, फिर diseases of water, water borne disease, water based disease, water waste wash disease, water related disease. फिर प्योरिफिकेशन ऑफ वाटर में हमने स्मॉल स्केल पे देखा था, लार्ज स्केल में देखा था। लार्ज स्केल के तहत हमने स्लो सैंड फिल्टर किया था, वाइटल लेयर किया था, रैपिड सैंड फिल्टर किया था और दोनों के बीच का डिफरेंस किया था। Methods of disinfection of water में हमने क्लोरिनेशन, ओजोनेशन, मेम्ब्रेन प्रोसेस देखा था। फिर स्मॉल स्केल या house hold purification of water भी देखा था। उसके तहत हमने steps of disinfection of well देखा था, उसके अंदर डबल पॉट मेथड और हॉरॉक्स सेपरेटर्स देखा था। हॉरॉक्स सेपरेटर्स का हमने न्यूमेरिकल भी सॉल्व किया था। फिर हार्डनेस ऑफ वाटर देखा था। वाटर क्वालिटी स्टैंडर्ड्स के अंदर हमने माइक्रोबायोलॉजिकल एस्पेक्ट देखा था। उसके अलावा हमने रेडियोलॉजिकल एस्पेक्ट बहुत सारे देखे थे। फिर वाटर हार्वेस्टिंग देखा था, स्विमिंग पूल सैनिटेशन देखा था। ये सारे तो वाटर वाले। एयर वाला पार्ट शुरू किया था, उसमें हमने कंफर्ट जोन पढ़ा था, मैकार्डल्स मैक्सिमम अलाउेबल स्वेट रेट या फिर predictable four hour sweat rate पढ़ा था हमने। उसके बाद हमने एयर टेम्परेचर भी पढ़ा था। ठीक, तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट खोलोगे तो उसमें एनवायरमेंट एंड हेल्थ वाले प्लेलिस्ट खोलोगे तो उसके अंदर आपको ये सारे टॉपिक्स के वीडियोस उनके नोट्स के साथ मिल जाएंगे। ठीक, तो शुरू करते हैं हमारा एनवायरमेंट एंड हेल्थ वाले चैप्टर के एयर वाले पार्ट का अगला topic, that is airhumidity. अब भाई सबसे पहला जहन में सवाल आता है, airhumidity का मतलब क्या होता है या humidity का मतलब क्या होता है। Humidity का मतलब होता है या airhumidity का मतलब होता है हवा में कितनी नमी है या आर्द्रता या नमी। तो हवा में कितनी नमी है उसको कहते हैं humidity. ठीक, तो ये निकालने के लिए फॉर्मूला भी आपके पास होता है। याद रखना कि जो humidity होती है वो परसेंट में निकालते हैं। तो फॉर्मूला क्या है कि एक्चुअल में वाटर वेपर प्रेशर कितना है डिवाइडेड बाय, उसको अगर सैचुरेट कर लिया जाए एक जगह पे, उसके बाद नापा जाए तो सैचुरेटेड वाटर वेपर प्रेशर कितना है इंटू हंड्रेड। ठीक, तो रिलेटिव humidity को निकालने के लिए आपके पास वाटर वेपर का प्रेशर होना चाहिए। तो actual water vapour pressure divided by saturated water vapour pressure into hundred, इससे आपकी humidity या हवा में नमी निकल आती है।
अब भाई कितनी होगी जब उसको कहेंगे कि ठीक है, अच्छा है, नॉर्मल है, कितनी होगी जब कहेंगे यार काफी ड्राई एयर, काफी सूखा सूखा हवा चल रही है, काफी ड्राई है एयर, कब कहेंगे यार बहुत स्टिकी हो गई है, बहुत ज्यादा मॉइस्चर है हवा में, बहुत आ, कितना नमी वाला मौसम हो रहा है, तो ये सब कब कहते हैं? तो भाई देखो, अगर नॉर्मल की बात करें या प्लीजेंट एटमॉस्फेयर कब कहेंगे, तो कहते हैं कि जब हवा में नमी या humidity 50% के आसपास होती है। ठीक, अब अगर आप देखो तो ऊपर अगर 50% से कम होने लगे, यानी कि माइनस फिफ्टीन कर दो, तो 35 से कम हो जाए अगर, तब कहेंगे कि भैया बहुत ड्राई एयर होती है। वहीं थोड़ी ज्यादा कर दो, 50 से प्लस 15 कर दो अगर आप, तो कब कहेंगे कि भैया 65% से ज्यादा होने लगे, तब कहेंगे यार बहुत ही आ, स्टिकी टाइप का एनवायरनमेंट है, चिपचिपा टाइप का, बहुत नमी नमी हो रही है, तो वो बहुत ही स्टिकी एनवायरनमेंट जब 65% से ऊपर हो जाएगा। ठीक, तो याद कैसे करना है, देखो 50% humidity जब रहेगी तब कहेंगे कि भैया नॉर्मल है या प्लीजेंट है। अब 50 में प्लस 15 कर दो, 15 बढ़ा दो तो 65 के ऊपर हो जाएगा, तब कहेंगे बहुत ही स्टिकी एनवायरनमेंट है, बहुत ही चिपचिपा या बहुत ही नमी वाला एनवायरनमेंट हो गया है। ये वाला कब मिलता है आपको? ये वाला मिलता है आपको जो रेनी सीजन होता है, बारिश का सीजन होता है ना, तो बारिश हो गई है, मान लो दिन में बारिश हुई है, दोपहर में, उसके बाद नहीं बहुत भाप भाप सा, चिपचिपा सा, बहुत ही स्टिकी टाइप का एनवायरनमेंट हो जाता है, ये तब देखने को मिलता है। अब यही 50% humidity में को कम कर दो, तो माइनस फिफ्टीन अगर कर दिया तो दैट इज 35, 35 से कम होने लगेगा ना, तब कहेंगे बहुत ही ड्राई एनवायरनमेंट है। ये आपको गर्मियों के सीजन में ज्यादातर देखने मिलता है, बहुत ही ड्राई ड्राई लू चलती रहती है, बहुत ड्राई एयर चलती रहती है, तब कहते हैं ना यार कैसा सूखा सूखा बहुत ड्राई ड्राई टाइप का हो गया। तो ये 35% से जब कम हो जाती है नमी या humidity, तब कहते हैं बहुत ही ड्राई है। तो याद कैसे करना है भैया, 50 तो आपका नॉर्मल है, उसमें प्लस 15 कर दोगे तो 65 के ऊपर दैट इज स्टिकी हो जाएगा, माइनस पंद्रह कर दोगे तो दैट इज 35 से कम हो जाएगा तो ड्राई हो जाएगा। ठीक, तो ऐसे आप याद कर सकते हो। 50 याद रखो, उसमें प्लस 15 और माइनस 15 कर लो तो ऊपर नीचे की वैल्यू आपको याद हो जाएगी। ठीक, तो ये हो गई आपकी रिलेटिव humidity क्या होती है और कैसे नापते हैं और क्या यूनिट होती है। यूनिट याद रखना हमेशा परसेंट में इसको बताते हैं। ओके, फिर से वही आ गया जो हमने एयर टेम्परेचर में पढ़ा था कि airhumidity को नापते किससे हैं। तो भाई एक तो वही है हमारा ड्राई और वेट बल्ब थर्मामीटर है, ये हम पहले भी देख चुके हैं, ड्राई और वेट बल्ब थर्मामीटर। इसमें यहाँ पे ड्राई है, यहाँ पे पानी में सूखा हुआ कपड़ा है, वेट बल्ब थर्मामीटर। जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो होता है hygrometer. hygrometer देखो कुछ इस तरह से दिखेगा आपको। अब hygrometer में देखो, अगर आप यूनिट देख पा रहे हो।
तो यहाँ देखो नॉर्मल की वैल्यू यहाँ से लेके यहाँ तक है, दिख रही है, यहाँ से लेके यहाँ तक। तो ये देखो ये 35 है और ये 65 है, तो 35 से 65 के बीच में नॉर्मल लिमिट के अंदर होता है। वही हमने पढ़ा ना यहाँ पे कि ये देखो नॉर्मल जो है वो 50 है और यहाँ भी 15 बढ़ा सकते हो, यहाँ भी 15 घटा सकते हो, तो 35 और 65 वही यहाँ पे देखो लिखा भी है, ठीक। तो नॉर्मल वैल्यू अब अगर 35 से नीचे चली जाती है तो क्या हो जाती है एयर, 35 से नीचे चली जाती है तो ड्राई हो जाती है। तो यहाँ पे आपको देखो 35 के नीचे चली गई, वहीं 65 के ऊपर चली जाती है तो ह्यूमिड हो जाती है। तो यहाँ पे वैल्यू भी देखो वैसे ही लिखी हुई है, ह्यूमिड, ड्राई एयर और नॉर्मल, है ना। नॉर्मल 35 से 55 और, अ, 35 से 65, 35 से कम इज ड्राई, 65 से ऊपर इज ह्यूमिड, ठीक। तो ये हो गया आपका hygrometer. इनफैक्ट आपसे सवाल पूछा जाता है कि मोस्ट वाइडली यूज्ड इंस्ट्रूमेंट कौन सा होता है humidity के लिए, तो hygrometer जवाब होता है, या फिर ड्राई और wet hygrometer. Dry and wet hygrometer वैसे ही होता है। देखो यहाँ पे आपको ड्राई बल्ब मिल गया आपको, और यहाँ पे आपको वेट थर्मामीटर मिल गया आपको, ठीक है। वेट वाला वही कपड़े में डूबा होगा, कपड़ा पानी में डूबा हुआ होगा, है ना। और यहाँ पे देखो आपको सेंटीग्रेड में वैल्यूज दी गई हैं, बीच में फ़ारेनहाइट में वैल्यू दी गई है, तो ये इसको भी यूज कर सकते हैं, जो हमने एयर टेम्परेचर वाले में भी देखा था। ये देखो ये ड्राई और वेट बल्ब थर्मामीटर भी ऐसे ही देखा था, ठीक। तो ये हो गया आपका ड्राई और वेट hygrometer. मेन जो शब्द याद रखना है आपको वो hygrometer है, जी है इसमें, जी hygrometer है, हाइड्रोमीटर नहीं है। ये देखना अलग से मैंने लिखा है हाइड्रोमीटर, डी हाइड्रोमीटर। ये humidity के लिए इस्तेमाल नहीं होता है। कैसा दिखता है? कुछ इस तरह का दिखता है हाइड्रोमीटर। याद रखना हाइड्रोमीटर किस लिए यूज करते हैं हम? सॉइल एनालिसिस के लिए यूज करते हैं, या फिर लिक्विड वगैरह जो होते हैं उनकी रिलेटिव डेंसिटी वगैरह निकालने के लिए यूज होते हैं। मगर हाइड्रोमीटर humidity के लिए इस्तेमाल नहीं होता है, ये याद रखना, एक्सेप्शंस पूछते हैं। तो हाइड्रोमीटर जो होता है कुछ इस तरह का दिखता है और वो humidity के लिए इस्तेमाल नहीं होता है, वो सॉइल एनालिसिस के लिए इस्तेमाल होता है, या फिर पानी के या लिक्विड के रिलेटिव डेंसिटी वगैरह निकालने के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन नमी के लिए नहीं होता है इस्तेमाल। क्यों इतना बोल रहा हूं? क्योंकि ये शब्द बिल्कुल मिलते जुलते हैं, हाइग्रो और हाइड्रो, सिर्फ जी और डी का फर्क है और उसी में खेल हो जाता है। तो ये याद रखना, hydrometer is not used for humidity, it is used for soil analysis और relative relative density of liquids, ठीक है। तो ये हो गया आपका hygrometer.
फिर आता है आपका slingpsychrometer या whirlingpsychrometer. ये कुछ इस तरह का दिखता है, ठीक है। इसमें भी देखो एक्चुअली बहुत ज्यादा रॉकेट साइंस नहीं है कुछ। यहाँ पे आपका ड्राई बल्ब थर्मामीटर लगा हुआ है, यहाँ पे आपका वेट बल्ब थर्मामीटर लगा हुआ है। ये देखो बल्ब में कपड़ा है, कपड़ा पानी में डूबा हुआ है, तो ड्राई और वेट है। बस नाम क्या है, स्लिंग। स्लिंग मतलब घुमाना। तो एक्चुअली यहाँ पे एक हैंडल लगा दिया गया, इसको पकड़ के आप इसको घुमाते हो, आप इसको घुमाते हो, आप इसको घुमाते हो, तो उस तरह से आप रिलेटिव humidity नापते हो। ये देखो कुछ इस तरह का दिखता है। ये एक आपका वेट बल्ब हो थर्मामीटर होता है, उसके बाद ड्राई बल्ब थर्मामीटर होता है, वेट के गीले कपड़े में ऐसे डूबा हुआ होता है, हैंडल होता है जिसकी मदद से आप इसको घुमाते हो और उस तरह से airhumidity नाप सकते हो। अब घुमा तो रहे हो, उसको रोटेट तो कर रहे हो, मगर कितनी स्पीड से रोटेट करना है? स्पीड इतनी होनी चाहिए कि एक सेकंड में कम से कम चार बार घूम जाए, एक सेकंड में चार बार घूम जाए। ऐसा कब हो सकता है? जब आपकी रोटेशन की स्पीड जो हो वो फाइव मीटर पर सेकंड हो, तब आप एक सेकंड में चार बार इसको घुमा सकते हो। तो उस तरह से आप रिलेटिव humidity नापते हो, ठीक। तो slingpsychrometer या whirlingpsychrometer में याद रखने वाली चीज कि हाँ भैया रिलेटिव humidity नापने के लिए इस्तेमाल होता है। कितनी तेज घुमाना चाहिए? तो एक सेकंड में चार बार घूम जाना चाहिए। ये कब पहुंचेगी ये स्पीड? जब आपको रोटेशन की स्पीड होगी फाइव मीटर पर सेकेंड। याद रहेगा? याद कैसे करेंगे ये स्पीड को, क्योंकि स्पीड पे एमसीक्यू आ सकता है आपको। तो याद रखने के लिए बहुत सिंपल सा तरीका है, ये स्लिंग का एस ले लो, तो एस किससे किसके जैसा दिखता है? एस फाइव के जैसा दिखता है। तो फाइव मीटर पर सेकेंड की स्पीड से आपको slingpsychrometer को घुमाना है। सिंपल, समझ गए? तो ऐसे याद कर सकते हो। उसके बाद एक और चीज है, that is assmannpsychrometer. Assmannpsychrometer कुछ ऐसा दिखता है, इसको ऐसा सीधा खड़ा कर दिया जाता है, आ, ऐसे ही खड़ा हो जाता है। इसके जो तीन पाँव होते हैं वो कुछ इस तरह से आ जाते हैं, तो slingpsychrometer ऐसा खड़ा हो जाता है। तो अभी हमने लेटा के इसलिए दिखाया क्योंकि इसमें देखो ये आपको रीडिंग्स भी दिख रही हैं यहाँ पे इसके थर्मामीटर्स की। तो ऐसे आप assmannpsychrometer को भी एटलीस्ट इमेज के बेसिस पे समझ सकते हो कि भाई कौन सा assmannpsychrometer है, कौन सा slingpsychrometer है, कौन सा hygrometer है, ठीक। तो ये याद होने चाहिए, एटलीस्ट इनकी इमेजेस तो देखी हुई होनी चाहिए एक बार, ठीक। तो इतनी चीजें आपको airhumidity के बारे में पता होनी चाहिए। airhumidity की भी बात करूं मैं तो थ्योरी में यार एज सच आपसे थोड़ी कोई पूछेगा कि भैया airhumidity के बारे में बताओ, नहीं, इतना थ्योरी में ऐसे नहीं पूछते। मगर वाइवा में सवाल आता है। पहला सवाल तो वही होता है कि भैया airhumidity को डिफाइन करो, तो भैया वही आ, कि कितनी नमी होती है हवा में वो होती है, आ, या कितना मॉइस्चर होता है हवा में, that is air humidity. Second thing आपसे पूछी जाती है कि कब कहोगे कि प्लीजेंट है, कब कहोगे स्टिकी है और कब कहोगे ड्राई एनवायरनमेंट है, ये वाइवा में पूछा जाता है। तीसरी चीज आपसे वाइवा में पूछी जाती है जो वो होती है कि भाई कैसे इसको मेजर करोगे, मेजर करने के लिए कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, तो dry and wet bulb thermometer, hygrometer, slingpsychrometer और assmannpsychrometer, ये भी वाइवा में पूछता जाता है। अच्छा पता है एग्जामिनर ना आपसे डेढ़ शाना होता है, वो आपसे पूछ लिया जाता है एक बात बताओ, airhumidity नापने के लिए क्या होता है, तो आप बोलोगे सर slingpsychrometer, तो वो बोलेगा वेरी गुड। फिर वो आप बोलोगे कि सर hygrometer, वो बोलेगा हाँ बिल्कुल सही बोला बेटा तुमने, हाइड्रोमीटर। आप बोलोगे यार एग्जामिनर बोल रहा है हाइड्रो, तो वो भी हाँ बोल देते, बोले हाँ सर हाइड्रोमीटर भी होता है। वो बोलेगा ये चल निकल बाहर, हाइड्रोमीटर तो सॉइल एनालिसिस के लिए होता है, तुम तो फंस गए हमारे जाल में, तो हमको उसके जाल में नहीं फंसना है, हमको बोलना है नहीं सर हाइड्रोमीटर जो होता है वो सॉइल एनालिसिस के लिए इस्तेमाल होता है, humidity के लिए इस्तेमाल नहीं होता है। humidity के लिए जो इस्तेमाल होता है वो hygrometer होता है। ठीक, तो ये वाइवा में पूछा जाता है। ठीक, वाइवा में आपसे जो पूछा जाता है slingpsychrometer की स्पीड या कितने रोटेशन पर सेकंड, तो ये आपको वाइवा में बताते आना चाहिए। ठीक, तो ये तो हो गया कि एटलीस्ट इनके नाम आपको वाइवा में बताते आना चाहिए। अगर मैं बात करूं स्पॉट्स की, क्योंकि यार देखो तुम्हारे म्यूजियम में, तुम्हारे कॉलेज के म्यूजियम में इनमें से कई चीजें रखी रहती हैं, तो जो भी रखा है, अगर dry and wet bulb thermometer रखा है, ये स्पॉट में पूछा जाता है। slingpsychrometer तो airhumidity के लिए ज्यादातर psm के म्यूजियम में रखा रहता है, तो ये आपको स्पॉट में आ सकता है। ठीक, तो जो भी आपके रखा हो वो स्पॉट में आ सकता है। slingpsychrometer तो सबसे इंपॉर्टेंट होता है स्पॉट्स में रखने के लिए, और रखा ही जाता है स्पॉट में। स्पॉट के लिए स्टार क्वेश्चन होता है slingpsychrometer की, इसको तो रखना ही है। ठीक, तो ये पता होना चाहिए। अब मैं बात करूं कि प्रैक्टिकल वाइवा में, तो प्रैक्टिकल वाइवा में भी ये रख लिए जाते हैं, क्योंकि जो भी आपके म्यूजियम में रखा है वो आपको प्रैक्टिकल वाइवा में भी पूछा जा सकता है टेबल वाइवा के तहत, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। अब आता है एमसीक्यूज। तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट मिलेंगे आपको नोट्स और स्लाइड्स में, वो सभी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज हैं। तो एक एमसीक्यू तो ये कई बार आता है कि भैया airhumidity को नापने के लिए मोस्ट कॉमनली यूज क्या किया जाता है, तो वो हम यूज करते हैं hygrometer या ड्राई एंड वेट hygrometer भी आपको क्वेश्चन में आ सकता है। ये इनफैक्ट पता आपको क्वेश्चन में क्या आ जाता है, ये सभी।
airhumidity को नापने के काम आते हैं एक्सेप्ट, ऑल एक्सेप्ट। तो hygrometer दे देते हैं, slingpsychrometer या whirlingpsychrometer दे देते हैं, assmannpsychrometer दे देते हैं और हाइड्रोमीटर दे देते हैं। तो आपको पता होना चाहिए हाइड्रोमीटर रिलेटिव humidity या humidity को नापने के लिए नहीं होता है, बाकी सब होते हैं। तो ऐसे भी आपको एमसीक्यू आया हुआ है। एक एमसीक्यू आपको ये भी आ सकता है कि whirlingpsychrometer या slingpsychrometer को कितनी स्पीड से घुमाना चाहिए, तो चार रोटेशन पर सेकंड या सीधा स्पीड की value that is five metre per second की रफ्तार से घुमाना चाहिए। तो इस पे भी आपको एमसीक्यू आ सकता है, ठीक। उसके अलावा क्योंकि इमेज बेस्ड एमसीक्यू आजकल आते हैं, तो आपको इमेज में slingpsychrometer की इमेज आ सकती है आपको एमसीक्यू में, assmannpsychrometer की इमेज आ सकती है आपको एमसीक्यू में, hygrometer या dry and wet bulb thermometer या dry and wet bulb hygrometer की इमेज आ सकती है आपको। तो ये भी आपको एमसीक्यू के लिए इनकी इमेजेस देखी हुई होनी चाहिए, तो आपको याद रहती हैं, ठीक। तो इतनी चीजें हैं जो आपको airhumidity के तहत पता ही होनी चाहिए। Thank you.